नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जाड़े में गायों की देखभाल के बारे में जानकारी प्रदान करूंगा। बदलते मौसम के अनुसार प्रायः कम उम्र के और कमज़ोर पशुओं को ठंड लग जाती है। इसके प्रभाव से नाक एवं आँख से पानी आना, भूख कम लगना, शरीर के रोए खड़े रहना, पशु का कांपना जैसे कई लक्षण देखने को मिलते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि ठंड के आगमन से ही ध्यान देने देनी चाहिए ताकि पशुओं को ठंड से आगे चलकर बचाया जा सके। इसके लिए पशुपालक को कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान देना चाहिए। पशुओं को ठंड से बचाने के लिए शाम होते ही पशुओं को घर के अंदर बांध देना चाहिए। ऐसा प्रबंधन रखें कि पशुओं को सीधे हवा ना लगे। इसके लिए जूट का बोरा या मोटा प्लास्टिक के सभी बोरियों से खिड़कियों और दरवाज़ों में लटका के एक पर्दा लटका दें। पशुओं के बांधने के स्थान पर पुआल या सूखी पत्तियां का बिछावन डाल दें और इसे समय समय पर बदलते रहें। सर्दी से बचाने के लिए पशुओं के शरीर को मोटे कपड़े या जूट के बोरे से या झोरा या कंबल डालकर ढक देना चाहिए। यदि ठंड ज़्यादा है तो पशुओं के आसपास सावधानी के साथ आग भी जलाना चाहिए। इसमें सावधानी ये बरतने की ज़रूरत है कि खिड़की दरवाजे खोल कर रखें, अन्यथा नुकसानदायक साबित हो सकता है। पशुओं को खनिज के खनिज लवण के साथ नमक और अनाज कुल आहार में 10 से 15 प्रतिशत तक, यानी एक केजी अनाज जाड़े में अतिरिक्त ऊर्जा के लिए भी देना चाहिए, जिससे जानवरों को ठंड से बचने में काफ़ी सहायता मिलती है। और पशुओं को 10 परसेंट अधिक चारा भी खिलाएं। ऐसा माना गया है कि प्रत्येक 2 डिग्री तापमान कम होने पर 1% चारा बढ़ा देना चाहिए। बछड़े और बछड़ियों को घर में ही खिलाएं, चरने के लिए बाहर ना भेजें। दिन में यदि धूप निकलती है तो इन्हें खुले स्थान पर छोड़ सकते हैं। इससे इनकी फुर्ती और तंदुरुस्ती भी बनी रहेगी। इसके अलावा इन्हें साफ एवं ताज़ा पानी इन्हें पिलाएं।
अगर संभव हो तो इन्हें गुनगुना पानी पिलाएँ। हर दूसरे एवं तीसरे दिन पशुओं को नहलाना भी ज़रूरी है। पशुओं को बांधने के स्थान पर गद्देदार एवं उबर गड्ढेदार एवं उबड़ खाबड़ ना रखें, क्योंकि ऐसे स्थान में पशुओं का मल मूत्र थोड़ा बहुत अवश्य भरा रहता है और वहाँ दलदल सा हो जाता है। इसके अलावा उस स्थान को नियमित साफ़ सफ़ाई करते रहें और कभी कभी कीटाणुनाशक दवाई से धुलाई भी करते रहें। जाड़े में गाय को कौन कौन सी बीमारियाँ लग सकती है? आ, पहला है जुकाम, निमोनिया दूसरा, तीसरा आफरा और चौथा है हाइपोमैग्नीसीमिया या टेट्रेन। जुकाम का लक्षण है नाक से पानी जैसा पदार्थ निकलता रहता है जो बाद में पीला मवाद जैसा हो जाता है। खांस लेने में तकलीफ़ और नाक के अंदर फूल सा या सूज जाता है। कभी कभी बुखार आना भी जुकाम का लक्षण है और पशु खाना पीना छोड़ देता है। नियंत्रण, इससे बचाव के लिए पशु को गर्म स्थान पर रखें। खांस में रुकावट के कारण होने वाली तकलीफ़ को कम करने के लिए नाक के छिद्र को साफ साफ कर सेल्फाइन सॉल्यूशन से धोना चाहिए। गंधक का धुआँ सुंघाने से जुकाम भी कम हो जाता है, यानी ज्वर या बुखार के लक्षण भी कम हो जाते हैं। गर्म पानी गर्म पानी में खाने वाला सोडा लगभग 20 ग्राम घोलकर दिन में दो बार पिलाने से पशु को लाभ मिलता है। निमोनिया लक्षण, खांस की गति तेज हो लेकिन कम गहरी रहती है, खांस लेने में तकलीफ़ होती है, खुले मुंह या जीभ बाहर निकालते हुए खांस लेते हैं, पशु खाना कम कर देता है, सुस्त रहता है, चलना फिरना कम कर देता है, पशु को हमेशा बुखार रहता है, पशु कांपता है, कराहता रहता है। निमोनिया सात दिन तक रहने के बाद इसके लक्षण कम होने लगते हैं। बीमारी से बचाव, सबसे पहले रोगी पशु को स्वस्थ पशु से अलग कर दें। पशु घर में दवा आ, आने जाने की व्यवस्था रखें, घर में हवा आने जाने की व्यवस्था रखें और बीमार पशु को बोरी या कंबल ओढ़ा दें। गंधक का धुआँ सुंघाएं। खाने के लिए पशुओं को नरम और शीघ्र पचने वाला आहार दें। इसके साथ ही पशु चिकित्सक के सलाह पर एंटीबायोटिक्स प्लस लीवर एक्सट्रैक्ट देना चाहिए। आफरा, जाड़े के मौसम में किसान भाई अपने पशुओं को नई उगी हुई घास और बरसीम ज़्यादा खिलाते हैं। इस चारा को खिलाने पर पशु के सामान्य से अधिक पेट फूलता है और गैस भी बनता है और श्वास लेने में भी परेशानी होती है। पशु के मुंह से लार गिरता है, कभी-कभी पशु को मृत्यु तक हो जाती है और खांस लेने में परेशानी होती है। नियंत्रण, गैस को कम करने का उपाय करें। आफरा के दौरान चारा पानी ना दें। पशु को ऐसे खड़ा रखें कि पिछले वाला भाग नीचे और आगे वाला भाग ऊंचा पर हो, ऊंचाई पर हो। मुंह में एक लकड़ी डालकर बांध दें। पशु को 400 से 500 मिली सरसों के तेल के साथ 30 से 60 मिली तारपीन का तेल मिलाकर पिलाने से बहुत लाभ मिलता है। और शीत ऋतु में पशु के आवास एवं आहार का बहुत ही ध्यान रखना चाहिए। अपने गाभिन पशुओं का प्रबंधन भी अन्य पशु की तरह करते हैं, जिसका सीधा प्रभाव पशु के काल्फ या जो बछड़ा होता है पेट में उस पर पड़ता है। तो नोट इन चीज़ों का अच्छे से ध्यान रखें। Vaishnavi organic dairy farm, thank you, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।